आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, welcome to this video of Doubtnut. यहाँ हमें क्वेश्चन दिया हुआ है the correct order of increasing chemical reactivity. हमें जो केमिकल रिएक्टिविटी है उसका करेक्ट इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है, ठीक है। मीन्स जिसकी सबसे कम रिएक्टिविटी है उसको सबसे पहले, देन इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है, ठीक है। और यहाँ पे मेरे को METALS कौन कौन से गिवन है, तो मेरे को METALS गिवन है जिंक, देन मेरे को मिल आयरन, फिर मेरे को मैग्नीशियम एंड पोटेशियम, ये मेरे को यहाँ पे METALS गिवन है, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग रिएक्टिविटी सीरीज देखते हैं कि हमारा रिएक्टिविटी सीरीज क्या है, रिएक्टिविटी सीरीज में ऑर्डर क्या है, राइट। तो रिएक्टिविटी सीरीज में सबसे ऊपर आता है मेरा पोटेशियम, देन मेरा आता है सोडियम, सोडियम के बाद मेरा आता है लिथियम, लिथियम के बाद मेरा आता है बैरियम, फिर स्ट्रॉन्टियम, स्ट्रॉन्टियम के बाद मेरा आता है कैल्शियम, देन आता है मैग्नीशियम, ठीक है। मैग्नीशियम के बाद एल्यूमिनियम आता है, देन मेरा आता है जिंक, ठीक है। और जिंक के बाद मेरा आता है क्रोमियम, राइट। क्रोमियम के मेरा बाद आता है आयरन, आयरन के मेरा बाद आता है कोबाल्ट, देन मेरा आता है निकल, ठीक है। निकल के बाद मेरा आता है टीन, देन मेरा आता है लीड, ठीक है। लीड के बाद मेरा आता है हाइड्रोजन, ठीक है। हाइड्रोजन के बाद मेरा आता है कॉपर, देन मेरा आता है सिल्वर, देन मेरा आता है गोल्ड, ठीक है। ये बेसिकली रिएक्टिविटी सीरीज है, राइट। तो इस रिएक्टिविटी सीरीज में अगर हम लोग यहाँ पे जो METALS गिवन है उसको मार्क करें तो सबसे पहले मेरे को जिंक गिवन है, राइट। तो जिंक यहाँ पे प्रेजेंट है, राइट। आयरन, तो आयरन कहाँ है, यहाँ प्रेजेंट है, राइट। मैग्नीशियम, मैग्नीशियम यहाँ प्रेजेंट है एंड पोटेशियम फर्स्ट नंबर पे ही प्रेजेंट है पोटेशियम, राइट, ठीक है। तो अब हम लोग इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अगर लिखें तो सबसे कम इसमें कौन सा रिएक्टिविटी ऑर्डर में सबसे नीचे इन चारों में, तो आयरन है, ठीक है। उसके बाद मेरा कौन सा है, जिंक है, राइट। जिंक के बाद मेरा क्या है, मैग्नीशियम है, और सबसे टॉप पे मेरा है पोटेशियम, ठीक है। तो ये basically increasing order of reactivity है, right, increasing order of reactivity, ठीक है। ये रिएक्टिविटी का इंक्रीजिंग ऑर्डर है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, तो डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। सबसे कम आयरन, उसके बाद जिंक, उसके बाद मैग्नीशियम और सबसे ज़्यादा पोटेशियम, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा मेरा, option D is correct, right, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।